वीरवर्धक, कफवात दोष, इस तरीके से मूत्र रोग, शारीरिक कमजोरी, पाचन तंत्र। भाई पाचन तंत्र अगर आपका मजबूत होता है तभी तो शरीर के अंदर ताकत बनती है। अगर खाना ही हजम नहीं होगा तो ताकत कहाँ से बनेगी? तो पाचन तंत्र। और अगर आपको डायबिटीज है तो ये डायबिटीज को भी खड़ा खत्म करने वाला पौधा है। अगर आपको अधिक प्यास लगती है, बहुत ज़्यादा प्यास लगती है, तो उसको भी ये शांत करते करने वाला पौधा है। हृदय रोग, हृदय रोग को भी ये आपके हृदय को बिल्कुल एकदम बलशाली बना देता है। और इसका नाम हम नाम बताएंगे, इसका काम बताएंगे और ये किन किन रोगों में काम करता है ये हमने आपको बता दिया। और ये बहुत ही बलशाली, ताकतवर और ये प्राय बहुत कांटों भरा पौधा है और ये राजस्थान में भी पाया जाता है और हर जगह प्राप्त मिल जाता है। हमारे उत्तर प्रदेश, बिहार, राजस्थान, हरियाणा, छत्तीसगढ़, आसाम, बंगाल। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं कि स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे अपनी ज़िंदगी में। तो आज आइए देख लीजिए मेरे हाथ में कितना सुंदर पौधा, और जितना सुंदर है उतने सुंदर इसके कांटे भी हैं। आप देख लीजिए, पहचान लीजिए, बहुत ही ज़्यादा कांटों से भरा ये पौधा होता है। और जैसे इसके कांटे हैं वैसा नाम भी है और वैसे ही इसका काम ही। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, अति बलशाली और बहुत ही ताकतवर। और अगर आपको डायबिटीज है तो ये डायबिटीज को भी खड़ा खत्म करने वाला पौधा है। अगर आपको अधिक प्यास लगती है, बहुत ज़्यादा प्यास लगती है, तो उसको भी ये शांत करते करने वाला पौधा है। हृदय रोग, हृदय रोग को भी ये आपके हृदय को बिल्कुल एकदम बलशाली बना देता है। और इसका नाम हम नाम बताएंगे, इसका काम बताएंगे और ये किन किन रोगों में काम करता है ये हमने आपको बता दिया। और ये बहुत ही बलशाली, ताकतवर और ये प्राय बहुत कांटों भरा पौधा है और ये राजस्थान में भी पाया जाता है और हर जगह प्राप्त मिल जाता है। हमारे उत्तर प्रदेश, बिहार, राजस्थान, हरियाणा, छत्तीसगढ़, आसाम, बंगाल, हर जगह मिलता है ये, हर जगह, गुजरात, महाराष्ट्र, हर जगह ये। तो ये इसका नाम है ऊंट कटारा। ऊंट कटारा भी कहते हैं, उत्कंठक भी कहते हैं, संस्कृत नाम कंठ फल भी कहते हैं, ऊंट कटीरा भी कहते हैं, ऊंट कटेरा भी कहते हैं। तो इस प्रकार से इसके कई नाम हैं। आपके यहाँ इसको किस नाम से जानते हैं? और ये देख लीजिए मेरे पीछे ये सब, ये सब खड़ा हुआ है, देख लीजिए बहुत ज्यादा। और ये खाली पड़ी जमीनों में, जहाँ ककरील जमीन होती है, तो खाली पड़ी जमीनों में प्राय उग जाया करता है ये। तो आप इसका बहुत बढ़िया सेवन ले सकते हैं आप अपने शरीर के लिए, आप अपने शरीर का स्वास्थ्य सही करने के लिए, और कई एक मर्जों में ये काम आता है। तो इस प्रकार से है। और इसका हाँ ये जरूर है कि ज़्यादा सेवन नहीं करना है, एक ग्राम या दो ग्राम, इससे ज़्यादा इसको सेवन नहीं करना है।
अगर इसके पत्ते का रस लेते हैं आप शहद के साथ तो आपका श्वास रोग भी जड़ से खत्म हो जाएगा। इसके पत्ते का एक ग्राम दो ग्राम अगर शहद के साथ मिला के ले लेते हैं तो श्वास रोग खत्म हो जाएगा। पर ध्यान रखिएगा, अगर किसी को शुगर का मर्ज है तो वो शहद ना ले, क्योंकि मीठा शहद के साथ खाना मना होता है और ये शुगर के रोग को भी खत्म करता है। और पत्ते का रस अगर लेते हैं शहद के साथ तो श्वास रोग खत्म हो जाएगा। काढ़ा बना करके अगर इसका पीते हैं तो पेशाब रोग, किसी भी पेशाब रोग हो, पेशाब में जलन आ रही हो, पेशाब पीला आ रहा हो, पेशाब रुक रुक करके आ रहा हो, पेशाब रुक जा रहा हो, तो देखेंगे कि आपको पेशाब में बहुत बढ़िया लाभ मिलेगा। और ये ताकतवर पौधा भी है। इसके आप बीज को जो है, इसका बीज हो गया, कौच का बीज हो गया, और इसके लिए पंचांग भी बनाएं और परहेज करें। और इसके शतावरी है, इस तरीके से अगर मिला करके लेते हैं तो आपको बहुत ही ताकतवर और वीरवर्धक है। और साथ में इसको जो है परहेज है, इसको खाना है तो परहेज जरूर करना है। और इसके काढ़े को इस्तेमाल करने के बाद आप आधा घंटा तक कोई भी चीज का सेवन ना करें, तभी जड़ी बूटियां अच्छी तरीके से सेवन करने से आपको आराम लगती है। साथ में आप इसका जब भी काढ़ा बनाएं तो मिट्टी के पात्र में ही बनाएं, अल्मोनियम के बर्तन में काढ़ा को ना बनाएं। और खाने के बाद और साथ में खान पान का अपना परहेज रखें, बासी भोजन ना करें, बाजार का भोजन तला भुना बहुत ज्यादा तेल मसाले वाला सेवन ना करें, बादी चीजों का सेवन ना करें। भिंडी है और ये उड़द की दाल है, बैगन है, इस तरीके से भिंडी वगैरह, इन सब चीजों का परहेज करें तो आप देखेंगे कि आपका स्वास्थ्य बहुत ही बढ़िया होगा। और ये बहुत ही ताकतवर जड़ी बूटी है, देख लीजिए। पर हाँ ये है कि जब भी इसका इस्तेमाल करें बहुत सावधानी पूर्वक इस्तेमाल करें, क्योंकि कांटे बहुत ज्यादा होते हैं। कांटों को देख लीजिए। और ये फल आपको फूल के ऊपर ही फल मिलेगा, फूल के ऊपर कांटे मिलेंगे और हर एक पत्ते के ऊपर कांटा मिलेगा। अपने पेड़ को ये जल्दी तोड़ने नहीं देता है किसी को, इतना बढ़िया पौधा है ये। तो इसलिए स्वयं की सुरक्षा, स्वयं को ध्यान दीजिए। अपने शरीर अगर आपको स्वस्थ है तो सब कुछ है। तो इसलिए इस जड़ी से आप जो है एक संदेशा लीजिए। और आपके यहाँ आपके क्षेत्र में इसको दूसरे नाम से क्या जानते हैं तो जरूर कमेंट करिएगा। जब तक के लिए सभी भाई बहनों को नमस्कार, जय हिंद।